गुड इवनिंग एवरीवन। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैथमेटिक्स यानी कि गणित की, जिसमें हमने परसेंटेज की शुरुआत की थी और पार्ट नंबर फोर तक हमने डिस्कस कर लिया, यानी कि जितने भी चैप्टर के थ्योरीज वगैरह हैं उन्हें उसने आ, हमने सभी कवर कर रखा है। और ये पार्ट फाइव है जिसमें हम एमसीक्यूज कुछ हम सॉल्व करने वाले हैं जो कि प्रीवियस ईयर से रिलेटेड है या फिर आपको एग्जाम्स में आने वाले हैं। तो एक बार फिर वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो ताकि वहाँ पर मैं कुछ एमसीक्यूज डालते रहता हूँ, आप अपने नॉलेज का प्रिपरेशन कर सको और साथ ही साथ वीडियोस के पीडीएफ जो कि gk का मैं डालते रहता हूँ वो भी आपको मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, रुपया चौंतीस का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा? ठीक है, तो मैथमेटिक्स में मैंने बताया था कि का का मतलब होता है गुणा, पंद्रह प्रतिशत कहा है और प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ, प्रतिशत का मतलब क्या होता है बटे में सौ। तो इसको फर्दर अगर हम सॉल्व करेंगे तो चौंतीस गुणे पंद्रह बटे में हो जाएगा सौ। ठीक है, अभी काटो वोटो नहीं, सीधे मल्टीप्लाई करो इसका पंद्रह से, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ का जीरो, छः कैरी हुआ, फिर पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस छः इक्यावन बटे में सौ, दो जीरो से काटोगे तो हो जाएगा फाइव पॉइंट वन ज़ीरो रुपीज़, यानी कि पाँच दशमलव पाँच रुपया दस पैसा। इसका ऑप्शन देख लेते हैं, आपके सामने चार ऑप्शन है, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। ठीक है, तो मैथमेटिक्स में का का मतलब क्या होता है मल्टीप्लिकेशन, और परसेंटेज का मतलब क्या होता है अपान में हंड्रेड। क्लियर है? मैंने सारे टॉपिक्स जो हैं डिटेल में पढ़ा रखा है, आपको फ्री में कहीं नहीं मिलने वाला इतने टॉपिक्स। तो चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक बार फिर वीडियो को शेयर कर दो ताकि बाकी भी आपके फ्रेंड्स को, कॉलीग्स को इसका पता चल सके कि हाँ भाई कहीं तो फ्री में प्रिपरेशन कराई जा रही है। ठीक है, ऑनलाइन का बिजनेस इतना बड़ा हो गया है कि करीब करीब करोड़ों, दो करोड़, डेढ़ करोड़ रुपए पर लेक्चर से बंदे कमा रहे हैं और सही से लेक्चर भी नहीं मिलता है। तो चलो ठीक है, देखते हैं आगे। दिया है कि तीन सौ अड़तालीस का छाछठ सही दो बटा तीन। देखो ये कुछ ऐसे लिखा हुआ है, चूंकि टाइपिंग में आ, सही से इसको टाइप नहीं हो पाता है, कुछ ही ऐसे लिखा है। तो छाछठ सही दो बटा तीन प्रतिशत है। ठीक है, इसको अगर भिन्न के रूप में बदलोगे तो छाछठ तिया न सॉरी छत्तीस अट्ठारह, अठारह दो बीस का जीरो, दो बचा, छत्तीस अठारह दो बीस, यानी कि दो सौ बटे में तीन प्रतिशत ये लिखा हुआ है। छाछठ सही दो बटा तीन मतलब दो सौ बटे तीन। अब कह रहा है कि ठीक है तीन सौ अड़तालीस है, का का मतलब गुणा, और छाछठ सही दो बटा तीन यानी कि दो सौ बटे में तीन प्रतिशत बता दो कितना होगा। तो बस सिंप्लीफाई हमें करना है, करते हैं।
टेट में देखो सिंप्लीफिकेशन बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है, तो अगर आप ध्यान से देखो वीडियो को तो आसानी से सॉल्व कर लोगे। अब यहाँ परसेंटेज या प्रतिशत का मतलब बटे में सौ होता है, तो बटे में सौ ला दो, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। देखते हैं तीन से ऊपर वाला कटता है, देखो तीन से काटने के नियम क्या है, तीन से विभाज्यता के नियम, विभाज्यता, इससे भी क्वेश्चन बनता है, तीन से विभाज्यता के नियम। जब मैं नंबर सिस्टम पढ़ाऊंगा तो वहां सारी चीजों को डिस्कस करने करूंगा। तो देखो तीन से कोई संख्या तब कटती है जब सभी अंकों को जोड़ने पे जो हमें संख्या मिलती है वो तीन से कट जाए। जैसे आठ तीन बारह, बारह तीन पंद्रह, और पंद्रह तीन से कट जाता है ना, यानी ये पूरी संख्या क्या होगी, तीन से कट जाएगी। तो तीन से काटते हैं, तीन एक करने तीन, फिर चार बचा, तीन एक करने तीन, एक बचा, एक आठ के साथ अट्ठारह बनेगा, तीन छः के अट्ठारह, यानी कि एक सौ सोलह। अब उसमें दो से गुणा कर दोगे तो हो जाएगा दो सौ बत्तीस। ठीक है, आंसर आ गया दो सौ बत्तीस, ऑप्शन ए करेक्ट है। चलो बढ़ते हैं अगले प्रश्न के तरफ, प्रश्न संख्या तीन। इसको ध्यान से पढ़ना, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है टेट के लिए। यदि ए के पांच प्रतिशत का मान दस है तो ए का मान निकालो। ठीक है, ए का मतलब गुणा, पांच प्रतिशत का मान कितना है, दस है। ठीक है, तो ए का मान पूछ दिया है, बस ए का मान आपको बता देना है कितना होगा। तो मुझे ये बताओ, कोई भी संख्या अपने आप में कितना होती है, हंड्रेड परसेंट होती है। कोई भी संख्या अपने आप में हंड्रेड परसेंट ही तो होती है। तो बस हंड्रेड परसेंट का मान बताना है। तो फाइव हंड्रेड परसेंट में कब होगा, जब इसमें हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब यहाँ ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ भी क्या करना पड़ेगा, ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये कितना बन जाएगा, दो सौ। आंसर आ गया दो सौ, ऑप्शन ए करेक्ट है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दो दशमलव पांच लाख बीस लाख का कितना प्रतिशत है। ठीक है, अब एक चीज याद रखना, मैथमेटिक्स में हमने पूछा है कि किसी को किसी की वैल्यू अगर निकालनी है तो एक फार्मूला याद रखो, चुना हुआ भाग यानी कि सेलेक्टेड पार्ट अपान कुल भाग। ठीक है, ये फार्मूला आप याद रखो, इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो चुना हुआ भाग कितना है, 2.5 लाख। ठीक है, 2.5 लाख। कुल भाग कितना है, 20 है। प्रतिशत में निकालना है तो प्रतिशत में बदलने के लिए आपको पता है 100% से गुणा कर देते हैं। तो बस सिंपली हमने वही किया। ठीक है, अब देखो 20 से काट दो पांच बार में। ठीक है, अब पांच का गुणा करोगे तो 25 पचे 125। अब एक अंक के बाद दशमलव है तो एक अंक के बाद दशमलव लगा दो, पीछे प्रतिशत लगा दो, यानी कि 12.5 प्रतिशत। ऑप्शन सी करेक्ट है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उम्मीद करता हूं कि ये आपको ज्यादा पसंद आ रहा होगा क्वेश्चन इस तरह के। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि उस संख्या का 40% क्या होगा जिसकी 200% जो है वो 90 है।
ठीक है, तो मान लेते हैं संख्या x है, संख्या का 200% क्या कह रहा है, 90 है। ठीक है, तो 40% कह रहा है निकालो। ये बताओ कि 200% 40 में कब बदलेगा? 200% 40 में कब बदलेगा? जब संख्या को हम 5 से भाग देंगे। ठीक है, किससे भाग देंगे? 5 से भाग देंगे। देखो पांच चौके बीस, चालीस हुआ, तो इसमें भी किससे भाग देना पड़ेगा? 5 से भाग देना पड़ेगा। क्या मिलेगा उत्तर? पाँच एक अन्य पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि अट्ठारह प्रतिशत। ठीक है, सॉरी अट्ठारह। ठीक है, संख्या आ रही है ना, इधर संख्या वाली है तो अट्ठारह संख्या आ रही है, ऑप्शन है सी। एक बार फिर समझा देता हूँ, 200% दिया हुआ है, कह रहा है कि 90 है, तो कह रहा है 40% निकालो। तो भैया 200% 40 में कब बदलेगा? जब इसमें 5 से भाग दोगे, तो इधर क्यों भाग दिया, इधर भी भाग दो, मैथमेटिक्स तो यही कहता है, 5 से भाग दिया आ गया 18, ऑप्शन बी करेक्ट है। ठीक है, बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 6 के तरफ। प्रश्न संख्या 6 है, ये देखो ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है तीनों के लिए, CTET, TET and super TET. Clear है? कह रहा है कि यदि ए की आय बी की आय से 25% कम है, ध्यान देना कम है, तो ए की आय बी से कितना प्रतिशत अधिक होगी? तो हमने कहा था कम हो, मान लेते हैं अमाउंट क्या था, एक्स से कम था, तो नीचे क्या होगा, 100 माइनस एक्स होगा, अगर अधिक होता तो प्लस एक्स होता। ठीक है, और प्रतिशत में पूछा है तो आपको पता है कि 100% से गुणा होगा। अभी इस एक्स की वैल्यू क्या दे रखा है, 25 दे रखा है, तो यहाँ रख दो 25, बटे में 100 में से 25 घटाओ कितना आएगा, 75, डायरेक्ट मैं 75 कर दे रहा हूँ, गुणे 100 प्रतिशत, 25 से काटो 3 बार में, यानी कि 100 बटे तीन प्रतिशत, भाग दोगे तो क्या आएगा, तैंतीस दशमलव तीन तीन आएगा, लेकिन अगर आंसर दशमलव में नहीं दिया है तो आ जाएगा तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत, ऑप्शन सी करेक्ट है। ठीक है, बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 7 के तरफ। प्रश्न संख्या 7 है, 120 लीटर दूध तथा पानी के मिश्रण में 30% पानी है और कितना दूध मिलाया जाए जिससे कि पानी जो है वो 20% हो जाए। तो ध्यान से समझना, 120 लीटर दूध तथा पानी का मिश्रण है, ठीक है, ये मिश्रण है। अब इसमें दूध भी है और इसमें क्या है, पानी भी है, लेकिन जो पानी है वो कितना है, 30% है। ठीक है, तो 120 का 30%, प्रतिशत का मतलब बटे में 100 कर दें, दो जीरो से दो जीरो कैंसल, बारह तिया छत्तीस लीटर। देखो भैया 36 लीटर जो है वो क्या है आपका, पानी है। ठीक है, तो 30 अगर प्रतिशत दूध पानी है तो 70% दूध होना चाहिए ना, कि कोई भी कोई भी मात्रा अपने आप में क्या होती है, 100% ही होती है। ठीक है, कोई भी मात्रा अपने आप में 100% होती है। तो पूछा है कि कितना दूध और मिला दिया जाए जिससे पानी जो है वो 20% हो जाए। तो बताओ भैया कितना दूध मिला दें हम, ठीक है, तो किसकी मात्रा पूछी गई है? दूध की मात्रा पूछी गई। देखो इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम्स के लिए तो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन ये रियल लाइफ से भी रिलेटेड है। ठीक है, तो इसको बहुत ही अच्छे से आप समझा करो। तो सबसे पहले तो 120 का हम 70% निकाल लें कितना होता है, तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, और बारह सत्ते कितना हो जाएगा चौरासी, यानी कि चौरासी लीटर पहले का क्या है, पहले का दूध है। अब कह रहा है कि दूध में कितना दूध मिलाया जाए, सॉरी मिश्रण में कितना दूध मिलाया जाए। तो ये बताओ मिश्रण में ऑलरेडी चौरासी लीटर दूध है, मान लेते हैं एक्स लीटर दूध मिलाया, तो ये बताओ मिश्रण में मिला रहे हैं ना, यानी कि ये भी अमाउंट कुछ बढ़ेगा, किससे बढ़ेगा, एक्स से बढ़ेगा। तो हम कर दें 120 प्लस एक्स कर दें, 120 प्लस एक्स कर दे रहे हैं। अब ये बताओ मुझे जरा ये बताओ, मिश्रण में कहा है ना कि 30% पानी है, क्या दूध मिलाने पर पानी की मात्रा बढ़ेगी? नहीं बढ़ेगी ना, पानी तो क्या होगी, उतनी ही रहेगी। पानी क्या होगी, उतनी ही रहेगी, पानी हमेशा उतनी ही रहेगी। ठीक है, तो पानी जब हमेशा सॉरी तीस प्रतिशत, एक मिनट एक मिनट, जब दूध मिलाया जाता है तो पानी कितना हो जाता है, बीस प्रतिशत हो जाता है। यानी कि जो नया अमाउंट आया है, नया अमाउंट क्या आया है, 120 प्लस एक्स आया है, तब चूंकि दूध की मात्रा और मिलाए हैं तो पानी की मात्रा और कम होती जाएगी। पानी हालांकि अमाउंट में तो 36 लीटर ही पानी होगी, लेकिन प्रतिशत में तो उसका मान कम होगा ना। अब नया अमाउंट जो है वो 20% हो गया है, तो इसका हम क्या कर देते हैं, 20% कर देते हैं। बस क्या पूछा था कि कितना दूध मिलाया जाए, यही x का मान निकालना है, तो बस इसको सिंप्लीफाई करना है। तो देखो सिंप्लीफाई करने के लिए इसको मैं यहाँ ले चलता हूँ, ये है 120 प्लस एक्स गुणे 20% का मतलब होता है बटे में 100, 20 से काट दो, 20 पच्चीस सौ, नीचे 5 आ गया ना, 5 भाग में है, इधर लाएंगे तो किसमें बदल जाएगा, गुणे में बदल जाएगा। तो चौरासी में 5 से गुणा करो तो पाँच चौके बीस का जीरो दो आया, फिर आठ पच्चीस चालीस, दो बयालीस, चार सौ बीस प्लस पाँच एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ बीस प्लस एक्स का। तो इसको इधर लाओ, कहीं कुछ छूट रहा है क्या, एक सौ बीस प्लस एक्स चालीस तीस फोर एक्स, हाँ एक चीज़ मैंने गड़बड़ कर दिया, सॉरी। देखिए यहाँ हमने किसको दिखाया है, यहाँ हमने दूध को दिखाया है, ठीक है। तो और नया अमाउंट क्या हुआ है, 120 प्लस एक्स हुआ है, लेकिन यहाँ हमने पानी का अमाउंट लिख दिया है ना, यहाँ तो हमें दूध का दिखाना पड़ेगा ना, तो 20% पानी है तो 80% दूध हुआ, तो यहाँ 80 लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ हम 80 लिख के सॉल्व करेंगे, तो देखो 20 से काटोगे तो 20 चौके अस्सी और 20 पच्चीस सौ, तो 5 तो ये होगा, ठीक है। 5 से गुणा करेंगे इधर तो आ जाएगा 420 और इधर आ जाएगा 5x। फिर 4 का गुणा ऊपर करना पड़ेगा तो बारह तिया छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, ये हो जाएगा 480 और 4x, ठीक है। अब कम वाले को अधिक पास, कम वाले को अधिक के पास, तो 4x 5x में घटने के लिए आ जाएगा तो क्या बचेगा, सिर्फ x बचेगा। और 480 में से 120 घटेगा तो क्या बचेगा, 60 बचेगा। तो आंसर आ चुका है 60, ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। एक बार फिर इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, आपको उम्मीद करता हूँ कि ये समझ में आ जाएगा। नहीं आएगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं जब कॉम्बिनेशन जब लाऊंगा, जैसे दो चैप्टर या तीन चैप्टर का एक साथ कॉम्बिनेशन लाऊंगा, तो इस तरह के क्वेश्चन वहाँ डाल के आपको वहाँ इजीली समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या एट, दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः 20% तथा 25% अधिक हैं, तो पहली दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है। देखो पहली दूसरी संख्या का, तो मान लेते हैं, माना जो तीसरी संख्या है वो क्या है, 100% है। भैया देखो कोई भी संख्या अपने आप में जब इनिशियल पोजीशन में होती है ना वो 100% ही होती है, इसलिए हम 100% ही मानते हैं, ठीक है। तो कहा है कि बाकी जो संख्याएं हैं एक 20% अधिक है, एक 25% अधिक है, तो पहली संख्या जो पहले आएगा वो पहली होगी, 20% अधिक है यानी कि 120% हो जाएगा। देखो तीसरी संख्या से 20% अधिक है ना, तो 120 हो जाएगा। और जो दूसरी संख्या है, ठीक है, ये दूसरी संख्या है, ये 25% अधिक है, यानी कि ये कितना हो जाएगा, 125%। तो कहा है कि बताओ पहली संख्या जो है वो दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है। देखो किसके बारे में ज्ञात करने को कह रहे हैं, पहली संख्या के बारे में ना, तो चुना हुआ भाग पहली संख्या हो गया, तो चुना हुआ भाग कितना है, 120 है। अब दूसरी संख्या का, तो, तो दूसरी संख्या से कंपेयर कर रहे हैं ना, यानी कि कुल भाग दूसरी संख्या हो गई, वो कितना है 125, और प्रतिशत निकालना है यानी कि 100% से गुणा कर देंगे। देखो पाँच पच्चीस से काटो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस से काटो पच्चीस चौके सौ, फिर इस पाँच से काटोगे 120 को तो पाँच दूना दस, फिर पाँच चौके बीस, चौबीस बार में कट गया। अब चौबीस का गुणा चार में कर दो, आ जाएगा छियानवे प्रतिशत, यानी जो पहली संख्या है वो दूसरी संख्या का छियानवे प्रतिशत है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या नौ की तरफ। कह रहा है कि एक कार्यालय में 30% कर्मचारी जो है स्नातक यानी कि ग्रेजुएट हैं और 30% पैरा स्नातक यानी कि पैरा स्नातक कहने का मतलब है कि पोस्ट ग्रेजुएट हैं, ठीक है, पैरा स्नातक यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट हैं, और जो शेष कर्मचारी जो बचते हैं वो टोटल जो है वो 80 हैं, ठीक है, और ये जो है वो मैट्रिकुलेट है, मैट्रिकुलेट यानी कि ट्वेल्थ पास या टेंथ पास ले सकते हैं, ठीक है। तो कितने जो है वो स्नातक यानी कि 30% का मान कहा है निकालने के लिए।
तो देखो इस क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से समझना, नौवां क्वेश्चन है। तो देखो एक अगर कार्यालय में कुछ कुल व्यक्तियों को देखें, जो व्यक्ति होंगे अपने आप में सौ प्रतिशत होंगे। अब इसमें से कह रहा है कि तीस प्रतिशत निकाल दो, ये हो गए ग्रेजुएट, ठीक है, ग्रेजुएट हो गए। और इसमें से तीस प्रतिशत निकाल दिए तो कितना बचा, सत्तर प्रतिशत। अब इसमें से भी अगर हम तीस प्रतिशत पीजी निकालते हैं यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट का, तब कितना बचता है, चालीस प्रतिशत। अब ये चालीस प्रतिशत ही क्या है, मैट्रिकुलेट हैं और इनकी संख्या जो है अस्सी है, ठीक है। तो ये बताओ एक प्रतिशत की संख्या कितनी हो जाएगी, तो अस्सी बटे चालीस दैट इज दो, यानी कि एक प्रतिशत किसके बराबर है, तो दो के बराबर है। तो पूछा है कितने स्नातक हैं और स्नातक कुल कितने हैं, तीस प्रतिशत है ना, तो एक प्रतिशत का वैल्यू दो है, तो तीस प्रतिशत का वैल्यू क्या हो जाएगा, दो गुणे तीस दैट इज साठ व्यक्ति। तो ऑप्शन डी साठ करेक्ट है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, यदि किसी संख्या के सत्तर प्रतिशत में एक सौ अस्सी जोड़ा जाए तो मूल संख्या प्राप्त होती है, तो मूल संख्या ज्ञात करो, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यान से समझ गए। कह रहा है कि किसी संख्या के सत्तर प्रतिशत में, यानी कि संख्या का पहले क्या निकालेंगे, सत्तर प्रतिशत निकालेंगे। तो मान लेते हैं वो संख्या x है, ठीक है, और इस संख्या में जब हम एक सौ अस्सी जोड़ते हैं तो मूल संख्या प्राप्त हो जाती है। तो भैया उस संख्या का सबसे पहले सत्तर प्रतिशत निकाल दो, ठीक है। और जब हम इसमें क्या जोड़ते हैं, एक सौ अस्सी जोड़ते हैं, तो हमें क्या मिल जाता है, मूल संख्या मिल जाती है, ठीक है। तो संख्या हमें बतानी है, तो इसको देखते हैं कैसे होगा। एक सौ अस्सी जोड़ा जाता है तो मूल संख्या प्राप्त हो जाती है, ठीक है। देखो अब ये बताओ, अगर मानने हमने मूल संख्या x माना था, तो मूल संख्या का अगर हम सत्तर प्रतिशत निकालते हैं, कोई संख्या आती, मान लेते हैं यहाँ कोई अमाउंट आता, और ये बताओ कितना संख्या हमने छोड़ दिया है, तीस प्रतिशत छोड़ा है ना, तीस प्रतिशत, देखो सत्तर निकाला तो तीस प्रतिशत ही तो छोड़ा, क्योंकि कोई भी संख्या सौ प्रतिशत होती है। अब कह रहा है कि अब इसमें अगर हम एक सौ अस्सी जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिल जाती है, पूरी की पूरी संख्या मिल जाती है, यानी कि सौ प्रतिशत मिल जाता है। यानी कि ये जो तीस प्रतिशत है कुछ और नहीं है, क्या कह रहा है, एक सौ अस्सी है, यानी कि यहाँ लिखेंगे तीस प्रतिशत ही क्या है, एक सौ अस्सी है। तो एक प्रतिशत क्या है, तो एक सौ अस्सी बटा तीस है, जीरो से जीरो कैंसिल, तीन से काटा छह बार में कैंसिल, यानी कि आंसर आ गया छह। एक प्रतिशत का मान कितना आया है, छह। पूछा क्या है, संख्या ज्ञात करें। संख्या अपने आप में सौ प्रतिशत ही तो होगी, संख्या क्या होगी, अपने आप में सौ प्रतिशत होगी, ठीक है। तो भैया सौ प्रतिशत का मान निकाल लो, तो 100 प्रतिशत बराबर 100 गुणे छः दैट इज 600। ऑप्शन डी 600 करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि ये सभी चीज़ें आपको पसंद आई होंगी, सारे क्वेश्चंस आपको फेवरेबल लगे होंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपने फिर एक बार मैं कहूँगा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर सिंपली टेलीग्राम ग्रुप पर जाके VIGYAN GURUJI टाइप करो, आपको ग्रुप मिल जाएगा और वहाँ पे आप ज्वाइन हो सकते हैं, ताकि आपको अन्य वीडियोस के जो पीडीएफ हैं जैसे कि gk वगैरह के या फिर एमसीक्यू जो सॉल्व करने को मिलता है वो आपको आसानी से मिल सके। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो सबसे पहला वीडियो आएगा gk का, उसके बाद मैथमेटिक्स का क्वेश्चन।